हाँ बई आई इससे मात करेंगे बन ऐसा है ना बई यह अपनी एक्स अक्सिस थी यह अपना वाई एक्सिस था यह अपना जैड एक्सिस था अच्छा अपना जो भी आर था आपको याद होगा अपने ऐसे किया था कुछ दो यों गए थे तीन इस तरव गए थे और चार उपर गए थे यह अपना टू त्री फोर बन गया था फिर अपने कोशिश करके इस पर ठीक है ना इस पर अपने एक क्यूब बना लिया था याद आपको जितना मुझे याद है कुछ हैंसाथ क्यूब बन गया था अपना है कि अपना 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 था तो मैंने आपको यह बदाए था कि जैसे आप इसको मिला होगे तो यह 90 डिगरी फॉल होगा सही न बई अच्छा जिनको यह द्याने अपने काम कर रहे है तब तक मैं इस आर वेक्टर को थोड़ी सी देर के लिए ठीक है बाहर लेकर आ रहा हूँ बस मैं सिरफ इस डाइग्राम को बाहर ला रहा हूँ देख लिया अगर मैं इसको बाहर लेकर आता हूँ तो यह 90 यह अलब की लगनी रहा 90 डिग्री लेकिन यह 90 डिग्री है सही है तो यह 90 डिग्री को मैं भाहर लेया हूँ अच्छा इसमें यह आर वेक्टर है यह आगे जा करके अपनी एक्स अक्सेस बन जाएगी अच्छा इस पर हर यूनिट दूरी पर एक आई-कप दूर कवर होता अच्छा एक बार के लिए को यह बता ज़ता हूं कि जब अपना एकक्सेस यएक्सेस होगा लुटर एक्सेस से इस प्रकार से अब यह अपकीर ऑस्गात है अच्छा इसुफे ईपना और यह अपना है यह अपना र वेक्टर है यह थोड़ा और slant माल ले देंगे, कुछ R vector है, देख लिया, ये R vector जो है, ये अपने X axis के साथ में कुछ angle बना रहा है, ये alpha बनेगा, ठीक है, ये Z axis के साथ कुछ angle बना रहा है, ये gamma बनेगा, Z के साथ gamma, और ये Y axis के साथ कुछ नो कुछ angle बनाएगा, ये beta बनेगा, ठीक है, तो ये alpha, ये, ये X axis में किया रहा है, यहां होना थी था तो, अपने क्या फस नहीं रहा है, ठीक है, तो आप काम निकाल ले ना बस ऐसे, ठीक है न भई, हाँ ये alpha है, ये beta है, और ये gamma है, सही है, ये वाला अपना gamma angle है, तो alpha, beta, gamma है, अब ये अगर bay Kayla है, ये जो ट्रेंगल घ्रवालomial है, अच्छा, ये अपनी एक्सेस है, तो अब आउट इसको भी समझने का प्रयास करते हैं, ये x axis पे alpha angle बना रहा है, x axis पे alpha angle बनाते ही, इसकी खुद की length अपने मोड और होंगी, मोड र होते ही, ये जो इस पे projection गिरा ये mod r cos alpha हो गया अच्छा इसकी length अगर mod r cos alpha हो गई तो जब आप इसका vector form बनाएंगे ठीक है तो mod r cos alpha i cap हो जाएगा यादे ना क्योंकि ये तो इसका magnitude हुआ ये तो इसकी लंबा ही हो mod r cos alpha और x-axis पे चलने का इसका तो vector form होगा वो i cap होगा तो actual में कोई भी कैसे देखो ये जो है अब ये mod r cos alpha i cap क्या चीज़ है ये mod r cos alpha ये यहां से यां तक की दूरी है mod r cos alpha क्या चीज़ है यहां तक की distance है ठीक है ना उसी बरकार से जिस दिन आपने ये projection इस पे डाला z axis पे डाला कब की बार ये 90 degree यहां बनाएगा तो ये होगा mod r cos beta gamma ठीक है और z axis की वज़े से cake है तो जब आप r वापिस लोगे तो r vector कैसे वापिस आएगा r vector is equal to होता है mod r cos alpha i cap plus mod r cos beta j cap plus में mod r cos gamma cake है ये होआ i cap x axis को दिखा रहा है ये y axis को और ये z axis और तीनों का projection मिलकर के वपिस r दे रहा है तीनों का projection मिलकर के मुझे r vector दे रहा है ये बात तो पकड़ माती है अच्छा अब जिने ये बात समझ में आती है ये दीरे जिरे और और पक्की हो दियागी दीरे जिरे आपने इसे किसी को अगर ये confusion है i cap, j cap, k cap अच्छे नहीं लग रहा है सब समझ में आएगा जिनको ये समझ में आएगा उन्हें पता है इस पूरी कानी में से अभी कुछ common आ रहा है mod r mod r अगर common आ रहा है तो ये अपने आप में r vector अपन mod r vector हो गया इसका मतलब क्या बन गया r cap r cap इस दुकर्ड हो गया cos alpha i cap cos beta j cap plus cos gamma k cap अब तब तक मैं आपको एक और बात बदाता हूँ मैंने अभी अभी आपको बदाता alpha जो है वो अपने आप में angle between angle between ठेके ना r vector and x axis है ये बात आपको समझ माई अच्छा बीटा जो है वो अपने आप में angle between r vector and y axis याद आगया और अपना जो gamma है वो अपने आप में angle between r vector and z axis है यहाँ तक मेरे को नहीं लगता कोई परिशानी आएगी और मैंने इनको नाम दिया था direction angle याद रहेगा आपको these all are direction angles पहले तो यह पकड़ लो कि direction angle क्या होते है अच्छा जैसे direction angle बने तो direction angle क्या आगे cos बेटा क्योंकि direction angle alpha बीटा कम है तो इमका जो भी cos होगा वो इमका cosine हो गया तो यह अब direction angle ना बन करके क्या कहलेगा direction cosine तो यह direction cosine में आ गया इसका मतलब you are taking r vector in terms of direction cosine ना अच्छा यह जो direction cosine है इसमें हम लोग cos alpha को जानभूज करके L बोलते हैं particularly सारी दुनिया में L के नाम से बुकारा जाता है याद रखना तो cos alpha is equal to L cos beta is equal to M और यह cos gamma is equal to N तो यह basically r cap is equal to li cap plus में mj cap plus में n k cap और यह जो cos alpha cos beta cos gamma है they all are known as direction cos यह होते हैं direction cosine सही है अच्छा एक बात आता ही है मैं बड़ा interesting question बूशता हूं किसी डेब में मैंने अपने आपसे बूशा था यह अपने teacher से teacher तो मिलते ही नहीं थे ठेकें तो अपने दोस्तों से बूशता है यह direction cosine क्यों होते हैं ठीक है ना हाँ बड़ी कोई logic direction tangent क्यों नहीं होते है इसका projection देता ही cos है tangent क्यों अपने घर से लगा लूँआ नहीं है तो direction जब बनता ही cos में है तो direction cos में है को cos नहीं बोलेगा बचारा इसलिए direction cos होते हैं को direction tangent नहीं होते है कोई भी समझ सकता है l square plus m square plus n square equal to 1 कैसे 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 क्या आपको पता चला नहीं पता चला दोना तरह modulus ले लो modulus लेते ही आपको पता है i cap j cap k cap का modulus कैसे आता है l square plus m square plus n square और mod r cap r cap मने unit vector unit vector का cap unit vector का mod 1 इसलिए बन होगा और यह अपने आपको अद्बोद identity है साब गजब मतला आपको पता नहीं 3D का base और कम से कम अगले 100 questions की जान यह है सबसे शांदार जी direction cosine का यह अपने आपने आपे relation है कि l square plus m square plus n square is good to 1 होता है remember one thing इससे दो बाते हैं समझते हैं एक indirect way में समझ गए कि cos square alpha plus में cos square beta plus cos square gamma is good to 1 होता है सोचने में आगया होगा उमीद आपको अच्छा कई लोग यहां से यह भी समझ जाते हैं कि मैं यह कहना चाहता हूं कि sin square alpha plus में sin square beta plus में sin square gamma is equal to 2 आईला कैसे और cos square alpha को लिखा 1 minus sin square 1 minus sin square 1 minus sin square तो 3 minus sin square minus वाले सारे इदर भेज़ दो और 1 को इदर बला दो नहीं आया यह सब relation है यह सब j means का question है आपको alpha beta देगा gamma पूछेगा अगले chapter की सुरुआज में alpha beta देगा gamma पूछेगा ठीक है कम से कम जुरू के जो basic question है उनकी पहले question की सो पहले सो question में सबसे important फार्मूलेज में से एक है अच्छा जिनको यह बात समझ में आगी और आ गया तूँँआ अपिस आ रहो ठीक है अच्छा अब आप एक और बात सुनिएगा आपने जंग से देखा कि जब तक r vector था तब तक कुछ नहीं लेकिन जैसे r vector का r cap बना तो जो i cap के आगे बैटा था वो l बन गया l बना अच्छा कई लोग यहां पर भी एक और बात समझे बहुत अच्छी अच्छी बाते सुनते जाओ चुप चाप बड़े ज्यान से r vector अपने आप में किस-किस के मिलने से बना mod r cos alpha i cap mod r cos beta j cap mod r cos alpha k cap इनसे मिलके बना r vector बना अच्छा जिसमें आपको यह बता हूँ नच्छी mod r cos alpha कौन है it is nothing but the projection of r vector on x axis क्या यह बात सही है अच्छा mod r cos beta कौन है projection of हाँ तो आप मैं इस बात को यहां लिख रहा हूँ ठीके फाइनली overall remark में पहला remark ले रहा हूँ r vector is equal to mod r cos alpha i cap plus में कितना mod r cos beta j cap plus में कितना mod r cos gamma k cap लिख दूँ बए यह लिखने के बाद मैं इसके नीचे लिख रहा हूँ it is projection of r vector on x axis इसका मतलब कई बच्चे अब इसे ऐसे समझे हैं कि लिखने में जरूर एकदम अजीब सी बात है ऐसा लगता है जैसे मैं कुछ theoretical लिखाने के कुशिश कर रहा हूँ लेकिन समझने वाले इसे ऐसे भी समझते हैं कि अच्छा सर अगर r vector बराबर में कल को किसी ने मुझे 3 i cap minus 4 z cap plus k cap दे दिया और किसी ने पूछा कि बताईए इस r vector का x axis of projection कितना है तो पेरा answer वोका 3 किसी ने पूछा y axis of projection कितना है तो answer is minus 4 minus 4 बताता है कि आपने projection हाँ अब अगर y axis आप आगे मान रहे हैं तो यह बीचे की तर projection है नहीं आया और अगर भाई दो पर प्रजेक्शन अपसाइड वन अरे एक है यह बात समझ में आई हाँ अब आप में से कही लोगों को जिनको यह बात समझ में आगे कि projection का मतलब अच्छा यह जो आई यह आई जे के आगे लिखे होते हैं यह प्रजेक्शन लिखे होते हैं अब तक अपन बहुत बार सुनता है ठीक है अच्छा वापिस बूचों आपसे एक सिंबल जी बात कोई बदाई इस वेक्टर के अंदर projection माने मैंने क्या बदाया था क्या होता है परचाही उपर से डालेंगे जब अपन उपर से डालेंगे तो एक सेक्से से परचाहीं गिरेगी सामने से डालेंगे तो पीछे वाले परदे परचाहीं गिरेगी और इधर से डालेंगे तो इधर वाले परचे परचाहीं गिरेगी ठीक है ना और हर किसी के लिए जब जैसे उपर से डाली तो आरकॉस एलफा सामने से डाली तो आरकॉस बीटा इधर से डाली तो आर्कॉस जामा और तीनों मिलकर के वापे समने को आर वेक्टर देते हैं ठीक है अधि थोड़ा imagination point of view से थोड़ा cracking है लेकिन दीरे दीरे आ जाएगा अच्छा second point सुनना बड़ा interesting कोई अगर इसको देख रहा है तो इसको देखकर के मुझे इसका आर्केप बताए हैं आर्केप कैसे बनाते हैं आर वेक्टर अपान मौड आर से सही है ऐसा परेशन मदो मैं आपसे बूचूंगा जरूर आपको एक बार पीछे लेके जाओंगा फिर मैं खुवी लियाओंगा चिंता मत कर वाई अब आर वेक्टर अपने हमें लिखा है 3i-cap माइनस का 4j-cap प्लस में कितना k-cap सोच लिया अच्छा इसका मौड r बोल दो आपको अंडूर 9 प्लस 16 प्लस 1 तो कितना हो के अंडूर 26 तो भी लिख देता हूं फिर भी 9 प्लस 16 प्लस 1 ठीक है न बई जिसमें आपने से कही लो लिखते ही मैं तुरुन समझ गया कि इस आर वेक्टर के लिखते ही मुझे पता जल गया एल एल बराबर हो गया 3 upon अंडूर 26 सोचो आराम से नहीं आया अच्छा जिनको यह बात समझ मागी वह एम पर आजाओ एम बराबर हो गया माइनस 4 upon अंडूर 26 पक्की बात है अच्छ किसी आगर मेरे से पूछ एल एल मैण समझ गे माने यह कि इसके समक को मैं इसके ाजीं और इसके डरेक्षं कों रिकर लिख्या नहीं है जिनको डा गें पकडां हो दूसरी तरह चलो अब अगली बात सुननाMP किने सर्य सर यह वह एक्टर रेक्सड़ कितना अंगल बनाता वहादनिे यह एंगल मेड रश्र इक्टर सना कि यह व्यम्राय मेन की गिया है य्ँखले प्रमच वयक्स व्यम्राटिय अब मेरा को लगता है। एक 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 बात समझने की कुशिश कर रहे हो उट्याच I p conservative स्वोर के कैसे आया होगा आया किसे होगाский तीनियों चला होगा चार पीछे चला होगा एक उपर गया होगा तब जा किया होगा अच्छा कोई बदा सकता है कि स्पेस में इसके कॉडिनेट रहे होंगे 3-4 and 1 3-4 and 1 आया तो आप में से किसी को बदा है कोडिनेट बोलते ही 3D बोल रहा हो मैं और जैसे उसे वेक्टर में बलता हूं तो वेक्टर में आ गया इसका में तो 3D अन वेक्टर है अटेश्ट टू इच अदर 3D अन वेक्टर है comprehensively attached to each other बुरी तरह से एक दूसरे के अंदर है आपको बस देखना अनाक्सी है तो यह मैं आ लिख देतों आप सब आप तो copy करना चलू कर देना angle made by ठीक है आर वेक्टर from x-axis ठीक है angle made by r-veक्टर from x-axis अलंगे मैं कुछ एक जगे पे थोड़ा परिशान हो सकता हूं क्यूंकि आप physics के लियाद से boost हो कई चीज़े है ठीक है जैसे आप आज़े तो वही एंजी कॉस एलफा एंजी कॉस टिटब है और उस पाद अब तो कि इधर का इसका वो क्या बोलते हैं है ना कमपोनेंट था ना हाँ लो ना आप में से कोई एक बार थोड़ी थोड़ी चीजों को लिखते लिखते भी रिवाइज कर लें कि नॉर्मली आर वेक्टर दिया जाता है आर के बनते ही यह वो अचानक से अपने आर के बना यह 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 अपने आर के बना तो आपने से कोई अगर कभी भी पूछा जाए तो जवाब दे पाएगा कि एलमें कैसे बनते हैं यहैं आर के बना दो तो इसका मतलब यह कि सर्फ जब भी आर के बहते तो ऐलमें वह अपने वंता हैं आर वेक्टर होजाए ने जब आर के बन जाता तो EC0 जाते हैं और जब आर वेक्टर बनता है तो name ये अपने आपने अपने कर लाते हैं डारेकशन को साइन से तो एक जाघ एकशन रिचो अब आप तीन चीज़ों में पिढ़ो डारेकशन और एक और चीज़ आ गई डारेकशन एंगल ना direction ratios वरी, direction ratios याद रहेगा, है ना, इसका मतलब x, y, z अपने आप में ratio है direction ratios, है ना, ये लेकिन ये वाली बात आप में 3D में बताऊंगा ठीक है, 3D में ही बताऊंगा अभी से बता के चलूँगा, बार-बार repeat करूँगा और बस वहाँ जाके लिखाना है अपने को, ठीक है अच्छा, तब तक आते हैं, diagram पे एक और चीज़ सुना आप, एक interesting बात है, इन में बहुत बात हैं निकलेंगी, ठीक है, पहली बात देखो सुना के sir अपने जब sir उसका diagram बनाया था तो आपने जान बूज के एक ही vector, एक ही point लिया और उसके आपने qbird बना दिया लेकिन नॉर्मली तो ऐसा नहीं होता नॉर्मली तो ऐसा नहीं होता, तो पास वाले दोस्त के दिमांग में आ सकता, नॉर्मली फिरे होता और अगर line segment होगा, तब आप कैसे सोचोगे यह सब, तब भी सोच पहेंगे मतलब, तब क्या direction cosines वगरा possible है, मैंने का हर चीज हर जगे possible है, vector में हर चीज attached है, कुछ भी ऐसे ही बस, ऐसे ही उठा के फ्लूक नहीं है, मतलब, यह A है, यह B है, अब अब अपने अरो किसकी तर vector है, उसके coordinate अपने को दे रहें, X1, Y1, Z1, सही है, B vector के coordinate अपने को दे रहें, X2, Y2, Z2, सोच लो आप तो, सोच लिया, X2, Y2, Z2, तो अपने लिए B minus A बोलते ही, automatically दुनिया में आगया, X2 minus X1, I cap, plus Y2 minus Y1, J cap, plus में कितना, Z2 minus Z1, K cap, आरा हम से सोचे, यह बात सही है, जब तक यह normal AB vector है, यह direction ratio, यह direction ratio, यह direction ratio है, नहीं है समझ में, अब जैसे ही मैं इसका AB cap बनाऊंगा, क्या बनाऊंगा, AB cap, AB cap के लिए mod का divide लगाऊंगा, mod का divide लगाते ही मैं इसको लिखूंगा, AB vector divided by mod AB, mod AB लिख दूंगा, तो दिखने में दोड़ा बयानक लगे रहें, लेकि प्लस में कितना, Y2 minus Y1, जे cap, प्लस में कितना, Z2 minus Z1 into K cap, बराबर, अब ऑन में mod AB, mod AB is equal to हो जाएगा, अंडरोट, mod सुनते ही अंडरोट, फिर पहले का square, प्लस दूसरे का square, प्लस तीसरे का square, सोच लिए आपने, यह हो जाएगा, X2 minus X1 का square, Y2 minus Y1 का square, और Z2 minus Z1 का square, जो लगेगा, और जैसे पहले में डिवाइड लगाएगा, इट बिकम्स L, दूसरे में डिवाइड लगते ही और M, और यह वाला N, माने वापेस वही खेला दालोगा, लेकिन इस पुरी कानी में, जिस कानी ने सबसे अट्रेक किया, वो था mod AB, सहिए, mod AB का मतलब, A और B के बी Y2 माइनस Y1 का all square, प्लस में Z2 माइनस Z1 का all square, यह बात सही है, लेकिन आप में से कहिए हो कि नजर पढ़ी है सर यह distance formula है, हाँ के ना, अचा यह distance formula in 3D है, अब यह 3D में distance formula बन गया, लेकिन आपकी नजर में distance formula in 3D है, मेरी नजर में distance formula in 3D is attached with, बड़े ध्यान से सुनना, वेक्टर on X axis, तो इसका मतलब यह की जो distance formula 3D में होता है, उसमें X2 माइनस X1 is projection, ठीक है, projection of AB vector on X axis है, क्या यह बात समझ माया, का whole square, अगले में लिख दे तो projection on Y axis का square, सोचा, और प्लस में कितना projection, on Z axis का square, सोचो, इसका मतलब यह के question देने वाला, ऐसा question भी दे सकता है, कि let say a vector have a projection on X axis is equal to 19, on Y axis is equal to 20, and on Z axis is equal to 21, find the length of the vector, नहीं आया, find the length of the vector, तीनों का projection दे दिए, तो आपको length of the vector निकाल लेगे, कुछ नहीं करना, 19 का square, 20 का square, 21 का square, कांड रूट लेकाल देना, आपकी value आजाएगी, नहीं आया समझ में, का नहीं पकड़ना आगे, आपको, हाँ, तो यहाद रखना है, यह X2 minus X2 is nothing but the projection, देखें न, इसको जरूर समाल के रखेगा, यह काम आएगा, देखें, अब अपनने धंग से इसकी autopsy कर दी, देखें, साथार सर्थ कांपर के दो ज्वेश्स रड़ले, आपके शोर के म hell I के रखें भ्हाँ से ब Cody, हूख के अब चादर कि दिए, कि झार के व 1 घिएखें र没有IC, तो जिएजगरा से लूख कि बिएग से पनाः वह फल फ़राकर में, लोटी खाख सेब से ग़सरों कि दोषें प अग्ला टाइटल डालेगा co-linear vectors अंडरोड में प्रोजेक्शन ऑफ AB on x-axis का स्क्वाइर, प्रोजेक्शन ऑफ y-axis का स्क्वार, प्रोजेक्शन ऑफ z-axis का स्क्वार आते हैं अगले टाइटल की और co-linear vector लिखें को लिनियर वेक्टर में लिखें का सबसे पहला है अच्छा यह कॉपी कर रहे हैं लिखें को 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 लिखें is parallel irrespective of their direction two vectors are said to be collinear if their line segment if their line segment is parallel irrespective of their direction irrespective of their direction ठीक है बैप irrespective of their direction obviously बात है ठीक है दो vector अपने आप में collinear vector कहलते हैं कि अगर आप AB vector और BC vector को देख रहे हैं देख रहे हैं तो यह दोनों अपने आप में एक line में हैं लेकिन साथ में गौर से देखा दो दोनों एक दूसरे के parallel भी हैं अच्छा यह अगर बाई दोवे ऐसे दो vector होते हैं कि यह ऐसा होता और दूसरा सामने से ऐसा होता तो क्या यह collinear नहीं होते हैं माने दोने cases में parallel होते हैं और parallel का नाम सुनते ही अमारे दिमांग में भढ़ जाना चाहिए कि अगर यह वाला vector अगर A vector और यह वाला B vector है यह A है और यह B है तो दोने cases में A vector is parallel to B vector है इन बोद the cases यह बात सही है और A vector बराबर में B vector A vector is parallel to B vector सुनते ही दिमांग में आ जाना चाहिए A vector बराबर lambda B vector याद आया अच्छा अगर lambda is positive अगर lambda is positive then they are known as like vector अब तो यह like है like माने same direction में नहीं आया और lambda अगर कल को negative आ गया तो हम समझ जाएंगे कि they are unlike vectors that's it सही है हाँ भई अगले point पाईएगा next पाईगा यह सब अपन जो भी कर रहें बोथ primary stage पे बस basic डालते जा रहे दोबारा आएंगे यह सब चीजन उट उट कर गे ठीक है अगले point पादाओ next coplanar vectors coplanar vectors लिख लिया लिखेगा रुकवा यह हूँ मैं अबई a1 vector a2 vector a3 vector data dash an vector लिखेगे नबई a1 vector a2 vector data dash an vector our coplanar vectors are coplanar vectors are coplanar vectors if they all are parallel to same vector sorry if they are all if they are parallel to coplanar vectors if they are parallel to same plane if they are parallel to same plane if they are parallel to same plane ठीक है बई हाँ बई हलंगी यह सब bookish language लिखा रहा था कि मैं अपने सर्वे कुछ भी नहीं लेना जाता ठीक है बाकी समझाने यह समझने में तो हर बच्चे को इतना detail में सब पता होता है उसको खुद को idea होता है एक plane में मिलने वाले सभी vector coplanar vector है इसका मतलब यह की जैसे यह plane है plane तो जैसे यह board एक plane है इसमें मैं कहीं पर भी line एक हैस दो कितनी भी line है है किसी भी direction में है सारी line है एक ही plane में है और सारी line है जब तक एक ही plane में तो they all are coplanar और इनके नाम जैसे यह a1 रहा यह a2 रहा यह a3 रहा यह a4 रहा ऐसे बहुत सारे vectors हो कैं they all are in the same plane so I call it them coplanar vectors हम औरो हर फिलीन का नॉर्मल बाट में नॉर्मल वेक्टर नॉट होता है अभी से बेस को डालру हु सह जो इस प्लेने Όले पाई ज्लेटर वेक्टर के परप्टंडिकुलर होता है जैसे अगर भाई देवे मैं सतेली पें कितने भी तरीके से पैन सजालू कैसे भी पैन सजालू मैं जैसे भी कैसे भी करके पैन रखूंगा हर पैन के ये वाला जो चौक होगा ठीक है परपेंडिकुलर निकलेगा अब वे असी बात है जैसे आप इसके सामने बेठाऊगे तो यह पर पैन्डिकुलर निकलेगा यह पे ले जाओ यह पर पैंडिकुलर निकलेगा निकलेगा ग्रीन वाले चाह है तो दो नबका यह लिए चलता है क्या कि एक प्लेन में जितने भी फैक्टर होंगे उनस साब के एक vector ऐसा होगा जो हमेशा कैसा होगा perpendicular और अगर यह perpendicular होगा तो दोनों का dot पड़क 0 होगा सही है और यह जो एक vector ऐसा जो पूरे plane में plane के perpendicularly upside है या downside है whatever यह जो इसके हमेशा perpendicular है it is known as normal vector we call it n vector हम इसको n vector की नाम से बुकारते हैं ज्यान रगना भई ठीक है ना तो हर plane के perpendicular एक vector होगा सही है जिसको हम लोग किसके नाम से बुकारेंगे n vector ठीक है तो एक diagram बना ले ले ना n vector और n vector इस उकरड़ू में लिख लिए जिका normal vector to plane normal vector to plane सही है है हाँ बई a vector a1 vector यह मैं लिख रहा हूँ a2 vector a3 vector a n vector all are perpendicular to n vector यह जितने भी हैं सबके सब n vector के perpendicular होंगे implies a1 vector dot n vector is equal to me a2 vector dot n vector is equal to me a3 vector dot n vector that the dash equal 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 is equal to me a n vector dot n vector equal to 0 यह सब 0 होंगे सही है और यह सबके सब क्या होंगे equal to 0 क्यों क्योंकि सबका dot product क्या है 0 है सही है हाँ यह अभी से ही आप बांते चलो यह चोटी चोटी हरकत हैं यह सब काम आने वाला है और यही सबसेज़ा काम आने वाला है IAT तो 100% 3D के अंदर 3 question vector में 3 question देके ही रहता है इससे जदा ही देता है माने 6 question हर साल के लगबग पक्के होते आ रहे हैं और जैसे से यह year wise आगे बढ़ते आ रहे हैं यह कुछ एक चीजों को कम करते आ रहे हैं चीजों को आगे बढ़ाते जा रहे हैं जैसे calculus के अंदर functional equation पे बहुत load दे रहे हैं अब यह function नहीं देते हैं यह functional equation देते हैं ताकि आधे स्यादा बच्चे तो बाहर हो जाएं क्योंकि हमारे को पता है कि functional equation पे सोचने ही बहुत मुश्किल है और आसान भी है अगर by the way कोई कमजोरी छोड़ दे तो ठीक है तो बहुत जल्दी सोजाते हैं जैसे बच्चे समझ जाते हैं देखते ही कि अगर by the way कोई function है जिसका f01 है और जिसका f-x f-00 है ठीक है ना f01 है और f-00 है तो तुरन समझाते हैं बच्चा की वो जरूर cause x होगा क्योंकि cause 0-1 है और उसका differentiation तो बच्चा सोच करके answer बना लेता है और answer rate हो दाते हैं यह इसमा सब habit है तो उसी तरह से vector भी एक आज कल बहुत promotional chapter है एनिवे आगे बढ़े यह लेख लिए आपने ठीक है हाँ बई अब इसके अंदर जब आपने यह लिख लिया इसके बाद में point number 2 पर आईएगा इसको point number 1 दीजेगा point number 2 लिखेगा लिखो हाँ बई एक चीज मैं आपके physics के उधार ले रहा हूँ ठीक है मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर direct ठीक है बई n vector is equal to में plus minus a1 vector cross a2 vector upon में mod a1 vector cross a2 vector सोचो कहीं सुना होगा आपने n vector is equal to plus minus a1 vector cross a2 vector upon mod a1 vector cross a2 vector यह आप लोगों ने सुने के नहीं सुना यह ऐसी ऐसी बाते भी अगर by the way नहीं सुनी है कोई बात नहीं है ठीक है लेकिन बस बताते है जरूर जाना यह नहीं सुना है हम मैं रोसे में रज़ाओं कि यह तो सब physics में सुना है अरे ऐसा नहीं हो आपने सुना है बस यह और बात है कि आप click नहीं कर रहे हो देखो मैं आपको यहां दिलाता हूँ जैसे कोई भी दो वेक्टर है यह एवन वेक्टर है यह टू वेक्टर है दो वेक्टर हमेशे एक plane में होते हैं सही है इनके बीच का यह अंगल थीटा है तो देखे साब एक्ट्व में कोई भी दो वेक्टर जैसी हाते हैं तो आपको बता है ना हम जब थीटा निकालते हैं तो हम लोग हमेशे अंटी क्लॉकवाज निकालते हैं ऐसा और ऐसा करने के बाद में यह हम ओटमेटिकली आप हो जाता हैं आपको बताए यह इस तरव यह समेटना क्या बताता है इसका मतलब यह कि एक spiral बनेगा जो कि इस तरह से जाएगा यह जो आतों के उंगलिया है यह basically spiral को दिखाती है क्या आप अमेशन A1 से A2 की तरफ move करोगे तो यह upside होगा अगर आप A2 से A1 की तरफ move करोगे तो downside होगा अच this is N vector यह अपने आम N vector है अब देखो क्योंकि यह perpendicular है किसके इसके या इसके यह पूरे plane के perpendicular है यह पूरे plane के perpendicular है इसके लिए मैं कह सकता हूं इन दोनों की बीचे बनने वाला एंगल 90 इन दोनों की बीचे बनने वाला एंगल 90 तो A1.N vector equal to 0 A2.N vector equal to 0 और साथ में A1 cross A2 को यह शो कर रहा है नहीं आया अच्छा क्योंकि यह भी यह भी थोड़ ध्यांसर सुनना है जब तक मैंने इसे N vector लिखा तब तक यह A1 cross A2 को ही शो करेगा लेकिन अगर मैंने इसे N cap लिख दिया तो मुझे उसी का mod का divide करना पड़ जाएगा नहीं आया तो जैसे मैं इसको इसके mod से divide करूँगा तो यह N cap बन जाएगा मने अब यह इसका unit vector हो गया एक normal vector बना और normal vector का भी unit vector नहीं है अच्छा ऐसे कितने vector होंगे दो एक upside और एक downside इसलिए एक को plus और एक को minus का नाम दिया गया अभी भी नहीं है अच्छा तो यहां रखना जैसे अब मैं मालो कुछ नाम दे लेता हूं ठीक है this is our vector this is s vector जैसे मैंने इसको शो किया it is a normal vector पहले तो आप n vector का फार्मूला बोलो R cross S इसका value क्या आगया R cross S अब मैंने क्या नहीं मुझे तो इसका unit vector बताओ R cross S upon mod R cross S अगर मैंने upside रख रहा है तो plus और यह downside रख लिया तो minus मेरे को लगता है इतना तो अद्धा ही है ठीक है ना अगली class कि नहीं अगली किसी class नहीं मेरे को दियाने में आपको देख लाए औरे मैं प्लस माइनस यह फर्मूला लिख लिया अगला कि बस मेरे को वस यह लिखवाना यह किये था triangle of edition उतार लिख लें लिख लो आप triangle of edition क्योंकि एक दो लएंगे उसमें कुछ नहीं दम नहीं है ठीक है लिखें क्यों बटावट से triangle of edition triangle law of edition यह क्या है छोटी छोटी चीज़े है यह फिर मेरे को फिर परिशान करेंगी triangle of edition जिसी को ध्यान भी है क्या क्या if two sides of the triangle representing two vectors following each other प्रेजरों than the third side represents their vector sum लिखलों बड़ा वट्सेंट में क्या है? if two sides of the triangle representing 2 sides of the triangle representing if two sides of the triangle representing if two sides of the triangle representing two vectors following each other then third side in opposite direction then third side in opposite direction then third side in opposite direction represents their vector sum then third side in opposite direction represents their vector sum ठीक है बहुत मस्चीज है साफ बहुत काम की चीज है ठीक है उमीद है वैसे तो आपने जितने experiment करने होगे या तो कर लिए होगे या बिल्कुल छोड़ दिया होगा दोनों में से कोई नो कोई बात होगी यह नामे A यह नामे B सही है A से B की और जाने वाले को मैं यह vector नाम दे रहाऊ अब इसी का पीछा करता हो दूसरा arrow होना चीज़ दौनों एक दूसरे का पीछा करते हो अगर A vector करता हो इसको अगर B vector करता हो तो तीसरा counter करता हो वाना चीज़ उनका ultime तो ही इनका vector sum होगा तो अगर देखा था तो it is c vector तो यहां से चिला के बोला दस्ता कि c vector is equal to a vector plus b vector according to triangle of addition दो vector एक दूसरे का पीछा करता होने चीए तीसरा सामने साहता होना चीए नहीं है, जो सामने साहेगा वो उनका vector को show करेगा जिसे मैंने ऐसे लिखा, ऐसे भी लिख सकता था ज्यां से देखना, इसे मैं लिख सकता था a b vector, क्योंकि a से b की और गया plus b c vector b से c की और गया, इस इकल्टों में कितना? a c vector, भराबर है ना भई? इसमें कोई doubt? जिसे यह समझ में आता है, उसको एक और चीज पता होनी चीए, कि द्धान से देखो यह लिखा हूँ है, a b vector plus b c vector और minus में a c vector equal to 0 अरे, a c गोदर लेगा? अच्छा, आपको यहां पे छोटे-मोटे अरकत करनी आनी चीए, यह भी बड़े interesting है अपने को ज़्यादा deep में नहीं लेगे जाना b c vector और minus a c vector माने c a vector equal to 0, सोच लिया? इसे polygon log बोलते हैं polygon log कब बहते हैं? जब आपका starting point और ending point same हो जाए और बीच के सारे point नहीं ऐसे कूद कूद के गूम रहे हो, देखो b से b, c से c और बापेस a से यह निल जाए इसका मतलब समझना इसका मतलब यह कि दुनिया में कभी भी कितने ली vector हो अगर आपने यह लिख दिया जैसे लिख दिया a b vector plus में b c vector plus में c d vector plus में d e vector और फिर बापेस आपने ea vector लिख दिया तो यह आँक का अंदा भी बताजेगा कि 0 होगा नहीं आए समझ में a b vector plus b c vector plus c d vector plus d e vector plus ea vector जिससे शुरूआ उसी भे खतम हो जाए तो 0 हैगा क्यों? क्योंकि जैसे ऐसा हुआ यह खतम ही तभी होगा जब polygon lock हो जाए नहीं आए समझ में polygon lock हुआ है तभी है 0 बना काणी पकड़ माई हाँ यह vector diagram बहुत काम की जीज़ है इसी के दम पे तो लोगों ने किसी डाइम पे vibration less, motorcycle, vehicle जितना mechanics है, जितना mechanical है सब इसी के दम पे खड़ा गिया ठीक है crank shaft से piston से crank shaft आने वाला thrust मने उसका force ठीक है, उसको vector में निकाल लिया direction के साथ direction of magnitude मिला कि उसको vector value निकाल लिया निकालने के बाद में piston से crank shaft crank shaft से crank गया crank pulley केता है जिसे, crank pulley से chain chain से ठीक है ना, chain से wheel सही है और वापेस wheel से उपर बैड़ी बोडी, अगर बाइद वे इन सब का sum zero आ गया ठीक है ना, तो 100% जो भी motorcycle तयार होगी या जो भी two wheeler तयार होगा ठीक है, वो automatically vibration less होगा क्योंकि अगर बाइद वे, अगर ये zero नहीं आया, इसका मतलब कोई external force extra बच गया अगर बाइद वे, इन सब का sum zero नहीं आया और अगर zero आ गया तो automatically सब एक जूसर को nullify करते जा रहे है नहीं है समझ में ये वी बड़ी interesting बाद है anyway छोड़ो ना आप तो, ये तो समझ में आ गया बाकि अपन कल चर्चा करते है